आप लोग जज करते हो क्या मुझे? मेरे जो चैनल की सबसे टॉप वीडियो है वो है आओ मेरे साथ देखो। लोग बहुत ऐसे बोलते हैं यार इतना अच्छा बंदा है, यार इतने अच्छे काम करता है, ये इस तरह की बातें कर रहा है। बड़ा एम्बेरसमेंट भी लगता है मुझे। बट पता है जो लोग मुझे पहले से जानते हैं वो ये बात जानते होंगे कि मेरा एक न-, है ही ऐसा, मैं ना मजे मजे में बहुत सीरियस बातें भी बोल जाता हूँ। तो वहां पर मेरा मेन उद्देश्य यह था दोस्तों, चूंकि मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि भाई ये चीज़ें देख रहे हैं लोग लाइक, और कानूनी तौर पर अगर अपनी प्राइवेसी में एडल्ट वीडियोस मूवीज देख रहे हो तो ये कोई क्राइम नहीं है। और जब तक ये क्राइम नहीं है तब तक तो भाई भारत का संविधान बोलता है कि अपनी प्राइवेसी में देखो, आप कुछ गलत नहीं कर रहे हो। तो अब ये पता है यंगस्टर तो देखते हैं, लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी है कि उनके फोन में वायरस आ जाए, ये मतलब थोड़ी है कि उनकी प्राइवेसी बर्बाद हो जाए, ये मतलब थोड़ी है कि उनको ब्लैकमेल की जाए, और ये मतलब थोड़ी है कि अगर वो किसी फोन में देख लें जो उनके घर में एक ही फोन है तो उनका पूरा बैंक अकाउंट खाली हो जाए। भाई ये तो गलत है ना। तो इन सब चीजों से बचाएगा कौन? नॉर्मल जो टेक क्रिएटर हैं वो इसके बारे में बात नहीं करते, वो तो सीधा ये बोलते हैं भाई adult content देखना गलत बात है, ठीक है, लेकिन जो देख रहा है उसको कौन बचाएगा भाई? उस बारे में बात करने वाला कोई है नहीं है। तब आती है मेरी एंट्री, क्योंकि मुझे पता है भाई ये हो रहा है, तो लोगों को बचाना, उनको ज्ञान देना कौन देगा? बड़ा भाई देगा भाई, अपन देगा भाई, <laughs> ठीक है। तो इसी चीज को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपको बताऊंगा कि 2024 अक्टूबर में अगर आप adult content एक्सेस कर रहे हो तो भाई क्या रिस्क हो सकती है, कैसे बच सकते हो, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। आइए शुरू करते हैं और देखते हैं क्या ये चीज। सबसे पहली चीज मैलवेयर और फिशिंग। हाँ, अब देखो ये जो जितनी भी एडल्ट वेबसाइट होती है ये रेगुलेटेड तो होती नहीं है। अब ऐसे थोड़ी बोलता है चलो भाई मेरे को एक एडल्ट वेबसाइट खोलनी है, सरकार से परमिशन लेते हैं, सरकार जूते मार के भगा देगी, तो इसीलिए वो खोल लेते हैं। और कोई भी ऐसी अथॉरिटी नहीं है उनके ऊपर जो ये चेक करे कि भाई वो किस तरह की क्या डाल रहे हैं, कौन सी स्क्रिप्ट डाल रहे हैं, कौन सा वायरस उस वेबसाइट में है। इसीलिए वहां चलता है बेटे जंगल राज। तो जंगल राज में जब जाते हैं तो पूरा डिफेंस लेके जाते हैं, तो इसीलिए वहां मैलवेयर और फिशिंग का तो लफड़ा रहता है। अगर आपको कोई एडल्ट वेबसाइट सर्फ करनी है तो एक अलग ब्राउजर में करो, और हो सके तो अलग डिवाइस भी रख लो अगर पॉसिबल है, नहीं तो एक अलग ब्राउजर रखो, उसमें इनकॉग्निटो लगा लो, तो उसको करके आप करो ताकि आप सेफ एंड सिक्योर रहो। और वहां पर कोई वेबसाइट का लिंक अगर क्लिक किया है और पॉपअप खुल जाते हैं, है ना, तो उनसे बच के रहो। आप पॉपअप ब्लॉक कर भी लगा सकते हो, ओपेरा ब्राउजर खुले चलो देखो बोली जो होगा देखा जाएगा, ओपेरा इस्तेमाल करो, ठीक है। इस चीज के लिए सबसे टॉप ब्राउजर है वो, उसमें वो ब्लॉक कर देता पॉपअप पॉपअप सही रहता है, वीपीएन भी है उसमें इनबिल्ट, तो मेरे हिसाब से वो उसमें आप ज्यादा सेफ एंड सिक्योर रह सकते हो और आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अगली जो प्रॉब्लम आ सकती है ना वो है डेटा ब्रीच की। अब उससे कैसे बचना है, अरे हर तरीका बताएगा भाई आपका आज तो बस।
सागर भाई, लोग सागर भाई क्यों बर्बाद कर रहे हो बच्चों को? यार देखो, ये cybersecurity की नॉलेज है, देना जरूरी है। डेटा ब्रीच, चलो आते हैं इस पे। डेटा ब्रीच मतलब आप अपनी यूजर नेम और पासवर्ड डालते हो, ठीक है। पहली बात तो ऐसी वेबसाइट में ना जहां तक हो सके आईडी बनाने से बचना चाहिए। तो ज्यादातर आपको फ्री चीजें मिल जाती है। अगर वो आईडी बनाने का बोल रहे हैं तो भाई दूर ही रहो, है ना, दुनिया में बहुत वेबसाइट्स हैं। अब अगर आईडी बनानी पड़ भी रही है तो आईडी ऐसी बनाओ जो किसी और वेबसाइट पर ना बनी हो। कई लोग इतनी बड़ी बेवकूफी करते हैं कि ऐसी वेबसाइट पर आईडी बनाते हैं और आईडी वो रखते हैं जो बाकी सारी सोशल मीडिया पे बनाई हुई है। अरे क्यों अपनी पहचान दे रहे हो उन वेबसाइटों को? उनकी कोई पॉलिसी नहीं होती प्राइवेसी की। अरे भैया हलवा है उनके पास अगर कोई डेटा चला गया तो। बड़ी बड़ी कंपनियां, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट, ये लोग डेटा बेच देते हैं और तुम इस टुच्ची पुच्ची एडल्ट वेबसाइट पे भरोसा कर रहे हो। अरे यार ऐसी आईडी रखो जो कोई ढूंढ ना पाए। मेन आईडी, ईमेल आईडी तो यूज ही मत करो और पासवर्ड तो वो बिल्कुल ही मत रखो जो आप हर जगह रखते हो। तो अगर डेटा ब्रीच हो भी जाए, उस वेबसाइट का कोई चुरा भी ले कुछ भी, तो आपको फर्क नहीं पड़ेगा। इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। दूसरी चीज, डेटा ब्रीच से बचने का तरीका बता दिया, अनवांटेड ट्रैकिंग और स्पाईवेयर। अब ये अनवांटेड ट्रैकिंग क्या होती है आपको पता है? जब भी जिस भी वेबसाइट पर आप जाते हो उसका जो डिटेल है आपके ब्राउजर में स्टोर होती रहती है, आपकी कुकीज स्टोर होती रहती है, जिसमें यह पता होता है कि भाई आम, आप इससे पहले कौन सी वेबसाइट पर गए थे। इसीलिए आपको उसी तरह के एक एड्स आते हैं जिसमें ट्रैकिंग होती है। ये ट्रैकिंग आपकी कुकीज का इस्तेमाल ये गलत वेबसाइट्स भी कर सकती है, आपके अगेंस्ट भी इस्तेमाल कर सकती है। सो, इसीलिए मैंने कहा कि सेपरेट ब्राउजर इस्तेमाल करना है, वीपीएन यूज करना है, ओपेरा का इनकॉग्निटो मोड यूज करना है, है ना। ओपेरा का इस्तेमाल पता नहीं किस किस चीज के लिए करा रहा हूं मैं, पर कर सकते हो, सेफ है वो, ठीक है। चलो, और ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं आपको बता दूं, मेरे को ओपेरा से कोई पैसे नहीं मिले हुए हैं, लेकिन आपको मैं ट्रिक बता रहा हूं, सेफ रहने का तरीका बता रहा हूं, सेफ्टी ट्रिक्स, सेफ्टी टिप्स बता रहा हूं मैं आपको इंटरनेट पे रहने के लिए safe. Unintentionally exposure to unwanted content और इलीगल कंटेंट, इसका क्या मतलब होता है सागर भाई? देखो पूरी दुनिया में ना ये जो adult content है ये लीगल है, बुरा नहीं, लेकिन कुछ पर्टिकुलर टाइप का कंटेंट है जो गैरकानूनी है। ऐसा कौन सा? जिसमें बच्चे इन्वॉल्व हो। भारत में इतने तगड़े कानून है कि अगर ऐसा कंटेंट आप देखते हो जिसमें 18 साल से कोई बच्चा नीचे इन्वॉल्व है तो आपको जेल से कोई नहीं निकाल सकता, पूरे लंबे जाओगे, ठीक है। तो हम जिस वेबसाइट पर जा रहे हैं हमें क्या पता कि आगे क्या कंटेंट है। अब वहां पता नहीं किसी किसी क्रिमिनल ने वो वेबसाइट बनाई हो, वहां तो कुछ भी डाल सकता है वो, और हमारे सामने आ जाए। हमने तो इंटेंशनली क्लिक नहीं किया, हमें तो दिख रहा था गुलाब है, गुलाब क्लिक करके अगर उसमें कमल आ गया, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं, तो फिर भाई हमारी क्या गलती है। लेकिन देख तो आप रहे हो, वहां फंस जाओगे आप।
तो इससे बचे कैसे? जो रेप्यूटेटेड वेबसाइट है, जैसे adult content की कैटेगरी में भी रेप्यूटेटेड है। Adult content अगर आपको देखो, मैं बता रहा हूँ, पता नहीं कैसे कवर करूँ इसको मैं। Adult content कंज्यूम करना है तो यार ओ टी टीज़ भी हैं, ट्रस्टेड ओ टी टी हैं, बड़े ओ टी टी हैं, उन पर जा सकते हो। वहाँ पर आपको ये स्पाईवेयर वगैरह का लफड़ा नहीं मिलेगा। ये जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं जो भारत में बैन नहीं है, भारत में बहुत सारी पोर्नोग्राफिक या एडल्ट वेबसाइट्स बैन है। उनकी वजह ये है कि बहुत सारे प्रदेशों में बहुत सारी सरकारों को ये लगता है कि इससे समाज नीचे गिरता है, लोगों की थिंकिंग खराब होती है, राइट, जो कि एक तरह से सही बात भी है, मैं इस बात को मानता हूँ, क्योंकि देखो adult content किसी एक कैटेगरी में नहीं बना हुआ है। Adult content वो भी है जो मूवीज में सीन आ रहे हैं, राइट, वो भी adult content है, और adult content वो भी है जो आप एक्सट्रीम जा रहे हैं। सो इसमें कोई कैटेगराइजेशन सरकार ने की नहीं हुई है। जो बच्चे हैं, टीनेजर्स हैं, वो मानो ना मानो ज़्यादातर, सबकी नहीं बोल रहा मैं, लेकिन वो कंज्यूम करते हैं। तो यहाँ पर आप ट्रस्टेड सोर्स से करोगे तो आपको अनइंटेंशनली वैसा कंटेंट नहीं नजर आएगा जो आप नहीं देखना चाहते। मैंने शुरुआत में ही कहा था कि बच्चे, टीनेजर्स, बच्चे तो नहीं, मतलब 18 साल के ही बच्चे ऊपर ही, तो जो youngsters हैं वो इस चीज़ को कंज्यूम करते हैं और कई बार उनके साथ बहुत बुरा हो जाता है बिकॉज उनको कोई गाइड करने वाला इसमें नहीं होता। तो ये हंसी मजाक जो मैं करता हूँ उसको इंजॉय कीजिए, लेकिन मैं बहुत रिस्पॉन्सिबल हूँ इस चीज़ को लेके, ये भी समझिए, और इसीलिए मैं लोगों को गाइड करता हूँ। क्योंकि अगर मैं सीरियस ऐसे बात करूँगा ना कि दोस्तों आज मैं आपको adult content, कोई नहीं समझता और आगे जाके वो फंस जाते हैं, इसीलिए मजे करता हूँ मैं, समझे आप बात को, है ना। तो ये है भाई, आप ट्रस्टेड वेबसाइट पर जाइए जहां अनइंटेंशनली कोई ऐसा कंटेंट ना नजर आए जो आपको कानूनी फेरे में फंसा दे। आप एक अच्छा एंटीवायरस इस्तेमाल कीजिए laptop कंप्यूटर में अगर कर रहे हैं, जिसमें वेब प्रोटेक्शन वगैरह हो, ये एक एक्स्ट्रा एड ऑन है। बाकी सारी जो तरकीबें होती हैं जहां जहां आप फंस सकते हो वहां से बचने का तरीका बताया। बचने का तरीका मतलब सेफ। ये वीडियो एक cybersecurity गाइड है, फुल प्रूफ, पूरी एकदम बढ़िया मजे वाली, लेकिन इसको मैंने बहुत मजे में घुमा दिया है। लेकिन इसके एक एक पॉइंट अगर आप उठा के देखोगे तो आपको बहुत अच्छी अच्छी cybersecurity की टिप मिलेगी। और ये सिर्फ एडल्ट वेबसाइट के लिए नहीं, आप इसे किसी भी जो ट्रस्टेड वेबसाइट नहीं है या ऑनलाइन किसी भी चीज़ का एक्सपोजर है, कोई भी वेबसाइट सर्व करते हो, उन सभी के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है। तो इससे आप बच सकते हैं, सेफ रह सकते हैं, सिक्योर रह सकते हैं, और आप जो भी देखना चाहते हो वो आपका पर्सनल कॉल है, देख सकते हैं, राइट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। cybersecurity और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन को प्रेस करें और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good.